हेलो डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करते सब अच्छे हैं और सब अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। भाई हमने जो लास्ट टॉपिक किया था उसमें कंप्यूटर नेटवर्किंग में डाटा लिंक लेयर के एरर एंड डिटेक्शन टेक्निक्स हम कर रहे थे। एरर एंड डिटेक्शन टेक्निक्स में हमने सिंगल पैरिटी कंप्लीट कर लिया था। सिंगल पैरिटी में हमने इवन, ओड और टू डी पैरिटी कंप्लीट किया है। उसके बाद हम आज पढ़े cycle cyclic redundancy check. Cycle redundancy check भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। इसका आपका technical sorry theory plus numerical दोनों टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, इसलिए इसको अच्छे से करना। इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनता है और थ्योरी क्वेश्चन भी बनता है। चलो पढ़ते हैं साइक्लिक रिडंडेंसी चेक। देखो साइक जो हमारा क्वेश्चन होता है उसके हर वर्ड के मीनिंग होता है। ये मैं आपको लास्ट में बताया था कि आपको सोचना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, इसका यही नाम क्यों है, तो उसका हमें नाम गिवन प्रोवाइड किया गया, उसके हर वर्ड में एक मीनिंग है। देखो साइक्लिक यानी साइकिल बनी, सेंडर भी वही काम कर रहा है, दोबारा रिपीट कर रहा है रिसीवर भी उस काम को। रिडंडेंसी यानी एक्स्ट्रा बिट जो हम ऐड करें चेक, यानी उस साइक्लिक फॉर्म से एक्स्ट्रा बिट्स को हम चेक कर रहे हैं एरर को डिटेक्ट करने के लिए। अब CRC होता है क्या है? CRC आपका error detection method है। और जो error detection method है वो आपके data link layer plus transport layer पे काम करते हैं। डाटा लिंक काम करती है होप टू होप, ट्रांसपोर्ट काम करती है एंड टू एंड कनेक्टिविटी पे। जो इसका काम करने का तरीका है, जो फंक्शंस है, वो आपका बाइनरी डिवीज़न, जो हमें वैल्यू मिलेगी या तो आपको बाइनरी फॉर्म यानी कि जीरो वन में मिलेगी या फिर पॉलिनोमियल फॉर्म में मिलेगी यानी कि एक्स की पावर में। जब हम साइकिल रिडंडेंसी की बात कर रहे हैं तो हम उस दो फॉर्म्स में बात करते हैं। एक तो होता है हमारे पास CRC जनरेटर और एक होता है CRC चेकर। जो आपका CRC जनरेटर है वो वही होता है आपका सेंडर। सेंडर क्या करता है, कुछ कोड जनरेट करता है ताकि उस कोड को अप्लाई करने के बाद हम एरर को डिटेक्ट कर सकें। भाई चेकर आपका काम करता है रिसीवर पे। चेकर का मतलब होता है कि चेकिंग करना, ठीक है। क्या चेक करेगा कि जो डाटा आपको दिया उस डाटा में एरर है या नहीं है। ये मैकेनिज्म आपके फुलफिल किए जाते हैं साइकिल रिडंडेंसी चेक में यानी CRC में। अब CRC जनरेटर बनाने के लिए कुछ प्रॉपर्टी होती हैं, ऐसे ही नहीं कि हम CRC वैसे बना दें कि चलो हमने ये कहा ये हमारा कोड नहीं, उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं कि जो आपका कोड होता है वो आपका डिविजिबल नहीं होना चाहिए एक्स से, लेकिन वो डिविजिबल बाय होना चाहिए एक्स प्लस वन से। यहाँ पे हम जो एरर की लेंथ है वो मैक्सिमम होती है एक्स की पावर पे, अगर फोर है तो फोर बिट तक, फोर लेंथ तक की हम एरर को डिटेक्ट कर सकते हैं। CRC जनरेटर ये होता है आपका सेंडर साइड। ये सेंडर क्या करता है कि इसको रफली समझ लेते हैं, उसके बाद हम इसके डेफिनेशंस को पढ़ेंगे। सेंडर क्या कहता है भाई, उसके पास जो डाटा है उसमें कुछ एक्स्ट्रा बिट्स यानी एन को या नंबर ऑफ जीरोज़ को अपेंड कर देता है ताकि इनके थ्रू हम फाइंड कर सकें एरर को, ठीक है। अब जो हमारा नंबर ऑफ़ बिट्स या नंबर जो बिट्स ज़ीरो हम अपेंड कर रहे हैं वो एन होते हैं, वो डिपेंड कर डिविजर पे। अगर डिविजर आपका फाइव बिट का है तो आपके जो अपेंडिंग ज़ीरो है, नंबर ऑफ़ ज़ीरो जो वो फोर रहेंगी, यानी क्या होंगी उससे एन माइनस वन, या कह सकते हो अगर ये एन है तो डिविजर आपका एन प्लस वन हो गया। उसके बाद जो रिमाइंडर आया हमारे पास आर, उसे हम डाटा के साथ अपेंड करके सेंड कर देते हैं रिसीवर के पास, ठीक है। ये काम होता है आपका CRC जनरेटर का। अब रिसीवर क्या करेगा, रिसीवर के पास जो डाटा मिला उस डाटा को वो दोबारा उसी डिवीजन से डिवाइड करेगा और चेक करेगा रिमाइंडर को। अगर रिमाइंडर ज़ीरो है तो भाई डाटा में कोई एरर नहीं है, लेकिन अगर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है तो डाटा में क्या है, एरर है, और उसको वो रिजेक्ट कर देगा, ठीक है। ये एक छोटा सा डायग्राम है यहाँ पे, उसे हम समझते हैं सेंडर और रिसीवर का। देखो सेंडर के पास यहाँ मैंने मेंशन कि एम को डाटा और एन को जो नंबर ऑफ जीरोस हम अपेंड कर रहे हैं। अगर हम चार बिट अपेंड कर रहे हैं तो हमारा डिवीजर होगा फाइव बिट का, तो यानी ये एन है तो डिवीजर एन प्लस वन हो गया। जो रिमाइंडर आया वो भी एन बिट का होएगा, ठीक है। उसको हम अपेंड किया डाटा के साथ और सेंड कर दिया, ले भाई रिसीवर तो अपना डाटा ले ले, ठीक है। रिसीवर ने क्या करता है, रिसीवर ने डाटा देखा, दोबारा उसी डिवीजर से डिवाइड किया और चेक किया रिमाइंडर। अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो एक्सेप्टेड, अदरवाइज रिजेक्टेड। हम नॉर्मल मैथमेटिक में डिवीजन करते तब भी क्या करते हैं, किसी को हम डिवाइड कर रहे हैं, जो रिमाइंडर आया उस रिमाइंडर को अगर हम डाटा में ऐड करते हैं, अगर दोबारा फिर उसी से डिवाइड करें तो हमारा रिमाइंडर क्या आता है, जीरो। अगर वो जीरो नहीं आया तो हमारे पास क्या है, डाटा में एरर है। चलो इसको हम समझते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू। एक एग्जाम्पल लेते हैं हम। एग्जाम्पल है भाई हमारे पास ये डाटा है, ये बिट्स में गिवन है और पॉलीनोमियल फॉर्म में डिवीजर गिवन है, वो है एक्स की फोर, एक्स की थ्री और वन। इसको हमने डिकोड कर दिया वन ज़ीरो वन के फॉर्म में, ठीक है। ये क्या करेगा, अभी हमारे पास फाइव बिट का क्या है, डिवीज़र है, तो हमने four bit number of four append कर दी, हमने यहाँ पे अपेंड कर दिया नंबर ऑफ फोर ज़ीरो। अब इसको हम डिवाइड करेंगे इससे वन वन ज़ीरो वन से। ये मैंने यहाँ करके दिखा रखा है। यहाँ हम ऑपरेशन करते हैं एक्सोर का, ठीक है। एक्सोर का मतलब है जहाँ सेम है वहाँ जीरो, जहाँ डिफरेंट है वहाँ वन। अगर जीरो जीरो है तो जीरो, वन वन है तो भी जीरो, वन जीरो तो वन, जीरो वन तो वन, ठीक है। अब फाइव सी फाइव बिट्स को यहाँ रखा, one one zero zero one, one one zero one zero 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 और वन वन वन। इस जीरो को डिस्कार्ड कर दिया। जो नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे वो करेंगे जीरो से, ठीक है। अब क्या हुआ, वन वन जीरो जीरो यानी फोर, एक जीरो को हमने ऊपर से नीचे लाए, दोबारा हमने फाइव बिट बनाई, फिर स्टार्ट किया तो one one zero one one zero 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 zero, फिर बचा सिंगल वन। और सिंगल वन तो फोर बिट्स को नीचे लाए हम, हम लाए वन जीरो वन जीरो को, हमने वही ऑपरेशन परफॉर्म किया और एक्सोर किया one one ये यहाँ लिखा हो भाई one one zero one zero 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 one zero one one zero one one, क्योंकि दो बिट बची हमारे, तो हमने क्लास थ्री जीरो को नीचे ऐसे दोबारा फिर हमें क्या ऑपरेशन अप्लाई किया, one zero zero one one zero zero, ठीक है। तो one one zero one one zero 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 zero, फिर बच गया हमारे पास सिंगल वन और एक बच गई जीरो। ये रिमाइंडर, लेकिन रिमाइंडर हमें कितना करना होता है बिट, यानी जितने हमें यहाँ कितने पॉइंट के चार बिट, तो चार बिट का करेंगे तो मोस्ट सिग्निफिकेंट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिया हमने वन जीरो जीरो यानी डबल जीरो और वन वन हमने कर दिया। ये हमने सेंड कर दिया भाई रिसीवर को। रिसीवर के पास जो डाटा मिला उसके पास हमें पॉइंट बिट के साथ वन जीरो। अब जो डाटा मिला रिसीवर क्या, ये डाटा मिला रिसीवर को, रिसीवर अब बारह डिवाइड करेगा। यहाँ थोड़ी मिस्टेक है, सी जीरो जीरो डिवीजन, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है। अब इसको रिजल्ट मिलेगा जीरो। अगर हमें जीरो रिजल्ट मिलता है मतलब क्या भाई, डाटा करेक्ट है, कोई एरर नहीं है। ये आपको होमवर्क है, एक बार आप चेक करके देखो। एक्सोर की प्रॉपर्टीज़ लगानी, एक्सोर की प्रॉपर्टीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी। सेम वैल्यू पर रिजल्ट मिलता है जीरो, डिफरेंट मिलता है वन। और कहाँ लगेगा, जैसे ही आपका फर्स्ट वन आता है वहीं से आपका डाटा स्टार्ट हो जाता है, ठीक है भाई। कोई भी आपको दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। Thank you.